So hello everyone, welcome at Nimbus Learning powered by Engineers Academy. Dear students, 19th Feb को जो ऑल इंडिया mock test हुआ था एसएससी मेंस के लिए, उसमें बहुत सारे हजारों बच्चों ने पार्टिसिपेट किया था और बहुत सारे बच्चे सर ये क्वेरी कर रहे थे कि सर कब तक रिजल्ट दे दोगे, इतनी सारी कॉपीज चेक कैसे होगी। तो आप देख सकते हैं कि कुछ वीडियोस गए थे यूट्यूब के ऊपर जिसके अंदर बताया गया फैकल्टीज कैसे रात भर कॉपीज को चेक कर रही है और उसी का नतीजा है कि एक दिन के अंदर अंदर मैकेनिकल का पूरा रिजल्ट तैयार हो चुका है सर।
क्या बात है सर, मैकेनिकल रिजल्ट दे चुके हो आप?
बिल्कुल सर, और एक और चीज मैं बता देता हूं सर, थोड़ी देर में इलेक्ट्रिकल का रिजल्ट भी आने वाला है, लेकिन अब समय है कि सिविल के बारे में भी प्रॉपर अनाउंसमेंट हो जाए और बच्चों को समझ में आ जाए कि क्या civil engineering का रिजल्ट भी जल्दी आने वाला है।
अरे वाह, बिल्कुल बेटा, civil engineering का रिजल्ट 22 फरवरी को आपके टेलीग्राम के ऑफिशियल ग्रुप पे अपलोड हो जाएगा। और आप देख, आप सोच रहे होंगे सर सिविल में इतना टाइम लगा, क्योंकि बेटा आपको पता ही है सिविल का, सर आपको पता होगा
बिल्कुल सर। सर हजारों बच्चे आए थे सिविल के अंदर एग्जाम देने के लिए।
कि मतलब आप बोल सकते हो कि सिविल के बच्चे सबसे ज्यादा होते हैं और हमारी सिविल की टीम दिन रात लगी हुई है। आपने वीडियोस देखे हैं बहुत सारे कि वहां पर पूरी टीम दिन रात पूरी लगन के साथ लगी हुई है कि बच्चों का रिजल्ट जल्दी से जल्दी दे, जिससे वो अपनी गलतियों को आइडेंटिफाई कर पाए और हम बच्चों को बता पाए कि वहां पर उनको क्या गलतियां नहीं करनी है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, मैंने खुद ने वीडियोस देखे थे जिसमें टीम रात रात भर लगी हुई थी उन कॉपीज को सॉल्व करने में, चेक करने में। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि सर एक दिन के अंदर अंदर मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का रिजल्ट आ रहा है और अगले ही दिन सिविल का रिजल्ट भी ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से रेडी होने वाला है। ये जो बिल्कुल सर,
बस बहुत मतलब मैक्सिमम कॉपियां चेक हो चुकी है और कुछ कॉपियां बची हुई है जो भी चेक हो रही है, और कल शाम तक हम मतलब 22 ऑफ the Feb तक हम रिजल्ट दे देंगे।
हाँ सर, इसमें एक और चीज मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर आप रिजल्ट देखना चाह रहे हैं तो आप Engineers Academy के ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप पर उस रिजल्ट को देख सकते हैं।
सर ऑफिशियल टेलीग्राम जो ग्रुप बच्चे नहीं है वो क्या करेंगे, कैसे ज्वाइन हो सकते हैं?
जिन बच्चों ने हाँ बिल्कुल, मैं बताता हूं कि ये जो ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक और थोड़ा सा सर मैं बच्चों को और डिटेल में बता देता हूं, उनको कोई कंफ्यूजन ना हो। जिन्होंने ऑनलाइन एग्जाम दिया है वो सर अपने पोर्टल पे फिर से लॉगिन करेंगे तो डैशबोर्ड पे रिजल्ट दिख जाएगा उनको, उनको कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन वो बच्चा जिसने ऑफलाइन एग्जाम दिया है उसके पास ऑनलाइन पोर्टल नहीं है, तो वो क्या करेगा, Engineers Academy के ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, उसके अंदर रिजल्ट हमने डिक्लेयर कर दिया है और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो मेरे ख्याल से रिजल्ट में सर कोई दिक्कत आएगी नहीं।
सर अब अपन रिजल्ट दे चुके हैं और बच्चों के डाउट से सर चौबीस छब्बीस तारीख को एग्जाम है और आपका लास्ट डेट चौबीस तारीख को, तो वो कुछ आगे पीछे करवा दीजिए यार।
बिल्कुल सर, वो उनकी रिक्वेस्ट पे उसमें बहुत बड़ा मॉडिफिकेशन हुआ। लेकिन उससे पहले एक और पॉइंट बताता हूं सर, मैकेनिकल का जो रिजल्ट आया है उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो बच्चे थोड़ा सा देख लेंगे तो उनको मोटिवेशन मिलेगा। जैसे सर फर्स्ट रैंक रहा है चिराग सैनी का, जिनके 249 मार्क्स है। अगर सेकंड रैंक देखें तो नितिन का है जिनका 238 मार्क्स है, और थर्ड रैंक रविशंकर जिनका 235 मतलब मुझे लगता है कि सर ये जो टॉप टेन स्टूडेंट्स है ना, जिन्होंने यहाँ पर टॉप किया है, वो सर छब्बीस तारीख को भी टॉप करने वाले हैं।
बिल्कुल सर, यहाँ मतलब टॉप टेन आपको जो यहाँ दिख रहे हैं तो हो सकता है ये टॉप टेन वहां भी आपको टॉप टेन में दिख जाए, लेकिन इन टॉप टेन का सिलेक्शन होना तो मुझे लगता है कि श्योर है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, देख सकते हैं कि मतलब बहुत सारे बच्चे एग्जाम देने आए थे। पूरे 20 तारीख को सर पूरी टीम दिन रात लगी हुई थी कि यार हम लोग इस रिजल्ट को, बच्चों को जो कमिटमेंट किया है ना, उस पर बिल्कुल खरे उतरे। तो ये देखिए इतनी सारी कॉपीज आई थी जिसको सभी ने मिलकर सॉल्व किया। इलेक्ट्रिकल वाले भी अभी भी लगे हुए हैं, सिविल की टीम भी सर लगी हुई है। तो मतलब ये स्लाइड में करता ही जाऊंगा, खत्म ही नहीं होंगे। मुझे लगता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जितने भी बच्चे क्वालिफाई किए होंगे ना, हर एक बच्चे ने किसी ना किसी तरीके से जुड़ने की कोशिश की है, किसी ना किसी तरीके से।
बिल्कुल सर, मतलब उन्होंने हर बच्चे ने कोशिश की है कि हम मैंने एग्जाम से पहले एक अपना ट्रायल बेसिस कर ले।
हम्म हाँ हाँ अभी मतलब ये ये पीडीएफ इतना बड़ा है कि मैं अगर इसको स्क्रॉल करते जाऊंगा ना तो शायद अपने 10 मिनट इसी में निकल जाएंगे। तो ये मैकेनिकल का रिजल्ट है, इलेक्ट्रिकल का भी आने वाला है और सिविल का भी आने वाला है। अब सर मैं आपके उस क्वेश्चन का जवाब दूंगा जो एग्जाम अपन ने 24 तारीख को रखा है। देखिए अपन ने 10 एग्जाम का प्रॉमिस किया था और मॉड्यूल टू में 5 एग्जाम का प्रॉमिस किया था। तो अपन ने ये कहा था कि अगर हम लोग बात कर रहे हैं 24 तारीख के एग्जाम की, तो 24 को जब आप एग्जाम दोगे तो 26 को आपका फाइनल एग्जाम है। तो बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर इस एग्जाम को आप ट्वेंटी थर्ड को करवा दो, जिससे कि जो कॉपीज हो अगर वो हमें मिल जाए तो कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा बहुत लास्ट मोमेंट पे अगर हमें कुछ मॉडिफिकेशन करना हो अपनी प्रिपरेशन में या फिर जो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया उसके अंदर, तो एक दिन कम से कम सोचने का तो मिले।
अच्छा, हम्म, सोचने का मिल जाएगा।
तो इसके लिए हमने क्या किया, जो ट्वेंटी फोर्थ को एग्जाम होने वाला था, जो टेस्ट नंबर फाइव जो दिया गया फुल सिलेबस, उसका डेट चेंज कर दिया सर, उसको ट्वेंटी थर्ड को करवा रहे हैं।
मतलब बच्चों की हमने पूरी डिमांड फुलफिल करने की कोशिश की है, जिससे बच्चा कम से कम लास्ट टाइम पे भी अपनी एग्जाम को, अपनी प्रिपरेशन को आइडेंटिफाई कर सके।
हाँ बिल्कुल। अच्छा, इसमें सर एक बात मैं ऐड करना चाहूंगा, जो ऑल इंडिया mock test आपने दिया है, मुझे लगता है कि वहां पर आपकी प्रिपरेशन ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है, लेकिन स्टिल अगर आप चाहते हो कि सर मुझे फिफ्थ टेस्ट भी देना है तो आप ट्वेंटी थर्ड को एग्जाम दो।
कंप्लीट हो चुकी है।
हम पूरी टीम पूरी कोशिश करेगी कि आपको कॉपी जल्दी से जल्दी चेक करके वापस हैंड ओवर कर दे, क्योंकि सर अब इतना समय बचेगा नहीं।
मतलब बिल्कुल बचेगा भी नहीं है, तो हम कोशिश करेंगे हम आपको कॉपी जरूर दे दें।
हम्म हाँ, रिजल्ट हम उसका बनाएंगे नहीं क्योंकि ट्वेंटी सिक्स को एग्जाम ही है, तो हम कोशिश करेंगे कि उस कॉपी को प्रॉपरली चेक करके आपको हैंडओवर कर दे दो दिन के अंदर अंदर। बाकी अगर आपको लगता है ऑल इंडिया mock test देने के बाद में आपने आखिरी प्रहार एसएससी पे कर दिया है, मतलब आप बिल्कुल सेटिस्फाइड है, तो मुझे लगता है दो से तीन दिन अब सर कहीं ना कहीं आत्ममंथन का टाइम है।
बिल्कुल आपकी जो कमियां हैं उनको आइडेंटिफाई करना है, जो कमियां उन पे काम करना है और अपने फॉर्मूले रिवाइज करने का काम है।
हम्म हाँ
मतलब अपन को नई चीज पढ़नी नहीं, पढ़नी भी नहीं है,
बिल्कुल, अगर स्टिल आपको लगता है कि मुझे तेईस को टेस्ट देने जाना, तो आप आइए, हमारी पूरी टीम आपकी कॉपी चेक करके आपको वापस हैंडओवर करने वाली है। तो मुझे ऐसा लगता है कि सर अगर बच्चा तेईस तारीख को एग्जाम देने वाला होगा तो डेफिनेटली आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो चाह रहा है कि दो तीन दिन वो सेल्फ खुद को दे, तो मुझे लगता है कि उसको देना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है।
बाकी रिजल्ट भी जल्दी से जल्दी हम यहाँ पर डिक्लेयर करने वाले हैं और बता दिया कि रिजल्ट कैसे मिलने वाला है। ऑनलाइन बच्चा डैशबोर्ड मतलब ऑनलाइन पोर्टल पे देख सकता है और ऑफलाइन बच्चा कहीं ना कहीं यहाँ पर Telegram ग्रुप पे देख सकता है।
Telegram के ऑफिशियल पर।
अगर आपने ऑफलाइन एग्जाम दिया, अपने कॉपी को आप देखना चाह रहे हो तो ट्वेंटी सेकेंड को, ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी थर्ड दोनों पे आप क्या कर सकते हो, अपने ऑफलाइन सेंटर पे जाओ जहां पर आपने एग्जाम दिया था, वो आपको कॉपी भी दिखा देंगे, आपके मार्क्स भी दिखा देंगे। चलिए, तो मुझे लगता है कि सर आज की इन्फॉर्मेशन डेफिनेटली स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी सरप्राइज रही होगी कि इतनी जल्दी रिजल्ट कैसे दे दिया। तो इसी तरह के और भी इंफॉर्मेटिव सेशंस के लिए आप Nimbus Learning के साथ में बने रहिए। So thank you very much, बने रहिए Nimbus Learning के साथ में।
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.